इसलिए हम हमने जो जो स्कीम है उस स्कीम में हमने दो इधर के ग्रोवर लिए, उनको हम प्रोसेसिंग यूनिट उसमें तकरीबन 50 परसेंट सब्सिडी दे रही है गवर्नमेंट।
Audio Jungle.
नमस्कार, आप देख रहे हैं SHIVAM CHANNEL डोडा। आज हमने विजिट किया है jodhpur के बी panchayat में। यहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट के जो यहाँ पे ऑफिसर हैं, आज उन्होंने विजिट किया हमारे panchayat में और लोगों को अच्छी तरह से अवेयर किया। आज हम आपको रूबरू कराएंगे, यहाँ पे जो ऑफिसर आए हैं उनसे हम बातचीत करेंगे कि लोगों को क्या-क्या इन्होंने अवेयर किया, किस-किस चीज़ों के बारे में बताया। तो सबसे पहले यहाँ पे हम जो ऑफिसर हैं Horticulture के, उनसे हम बात करेंगे। सर, आपका शुभ नाम?
Mohinder Singh Rana, Horticulture development officer Doda.
जी सर, आज आपने यहाँ पे जो लोगों को बताया, किस-किस चीज़ों के बारे में बताया आज?
देखिए, आज यहाँ पे एक ग्राम सभा थी, ये अपने jodhpur की panchayat में जो यहाँ के सरपंच साहिबान इन्होंने ऑर्गेनाइज की हुई थी। तो हमने भी, हम यहाँ आज आए, जो हमारे डिपार्टमेंट की डिफरेंट स्कीम्स थी उनके बारे में हमने यहाँ फार्मर भाइयों के साथ डिस्कस किया और डिटेल में डिस्कशन हुई। ये जो jodhpur का एरिया है, यहाँ पे जैसे ऑलिव है, उसका बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है इस एरिया में। तो इसमें डिटेल से बात हुई लोगों के साथ और पूरा डिस्कस हुआ स्कीम के बारे में कि आप इस जैतून की कल्टीवेशन कीजिए, यहाँ पे बहुत बड़ा पोटेंशियल है। पूरा जो ये jodhpur ए panchayat है, बी है, या आप बभोर ले लीजिए, ये लोअर बेल्ट जो है इसमें बहुत बड़ा स्कोप है जैतून का। और मैं आपके माध्यम से किसान भाइयों से ये आग्रह करूँगा कि आप डिपार्टमेंट के साथ जुड़िए, कोऑपरेट कीजिए, डिपार्टमेंट के भी आपके साथ कोऑपरेट करेंगे और आप आइए, बहुत अच्छा इसमें डिपार्टमेंट की सब्सिडी है 48,000 सब्सिडी है ये 20 कनाल के लिए। तो जिसमें आपको प्लांट्स मिलेंगे, प्लांट्स होंगे या पिट डिगिंग है या लैंड लेवलिंग है या लोकल फेंसिंग है, ये सारी चीज़ें हैं। तो भी उसमें से आप इसके लिए आगे आइए, अप्लाई कीजिए। बहुत अच्छी स्कीम्स हैं, बहुत बड़ा पोटेंशियल है। यहाँ पे हमारे एक्सट्रैक्शन मिल भी लगी हुई है डिपार्टमेंट की तरफ से, जिससे ये जब प्रोडक्शन होती है, प्रोडक्शन के बाद जो इसका तेल निकाला जाता है तो उसके लिए एक्सट्रैक्शन मिल भी लगी है। और अगर इसके अलावा कोई लोग अपने लेवल पे लगाना चाहते हैं, कोई इसकी एक्सट्रैक्शन मिल लगाना चाहते हैं, तो वो डिपार्टमेंट में इसके साथ अप्लाई करें, वो मिल लगा सकते हैं। या दो लाख की, चार लाख की, छः लाख की, दस लाख की जो भी है उनको सब्सिडी उस पर मिलेगी। वो डिपार्टमेंट के साथ कोऑपरेट करें। इसके अलावा और स्कीमें हैं, जैसे आप यहाँ पे पोटेंशियल है लेमन का है, लाइम हो सकता है, नींबू जिसको हम कहते हैं, उसका बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है यहाँ, वो वो लग सकता है। प्लम है, पीच है, एप्रीकाट है। और आपके माध्यम से मैं फिर एक बार लोगों से कहना चाहता हूँ कि आप आगे आइए और इन स्कीम्स का जो गवर्नमेंट का फ्लो है, स्कीम्स का, फंड्स का फ्लो है, उसका आप बेनिफिट उठाइए, डिपार्टमेंट के साथ जुड़िए, डिपार्टमेंट भी आपके साथ शाना बशाना कोऑपरेट करेगा। धन्यवाद।
जी जी सर, आपका शुभ नाम?
जावेद इकबाल, हमारा department horticulture planning and marketing. तो ये सरपंच साहब के जो काम ये किया हुआ है, इनको हमने लोकल फ़ोन पे कांटेक्ट किया कि जिस वक्त भी आप ये बुलाएंगे इजलास तो हमें बुलाया, हमारी जो डिपार्टमेंटल स्कीम्स हैं उनके बारे में हमने अवेयर करना है। तो हमने जो अभी अवेयरनेस दी हमारे डिपार्टमेंट की, हमारे जो नेटवर्क है मंडीज़ का, स्टेट डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सेटेलाइट मंडी पूरे स्टेट में हर डिस्ट्रिक्ट में बन रही है। उसके अलावा हमारी स्कीम है P M P M E F उसमें O one O D O P one district one product. उसमें ये जो बेल्ट रखा है डोडा, ये ओलाइव रखा हुआ, क्योंकि इस एरिया में ओलाइव ये जो जितनी भी बेल्ट है चिनाब वैली के साथ साथ वाला, ये ओलाइव के लिए बेस्ट क्लाइमेटिक कंडीशन है इसमें। और इधर ऐसे भी वाइल्ड बहुत उगा हुआ है, इसलिए हम हमने जो जो स्कीम है उस स्कीम में हमने दो इधर के ग्रोवर लिए, उनको हम प्रोसेसिंग यूनिट उसमें तकरीबन 50 परसेंट सब्सिडी दे रही है गवर्नमेंट। प्रोसेसिंग यूनिट अभी एक दो प्राइवेट भी चल रही है, इनके Horticulture डिपार्टमेंट का भी चल रहा है। जो भी इधर प्रोड्यूस निकलता है उधर से ऑयल इस वक्त वो भी पंद्रह सौ रुपये लीटर है। जो भी मार्केटिंग प्रॉब्लम, जिस किसी भी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की मार्केटिंग प्रॉब्लम आएगी तो हमें हमने नंबर दिया इनको, ये कांटेक्ट करेंगे, क्योंकि इधर मंडी भी बन रही है, उसमें भी हमने अभी एक अगले साल काम शुरू करना है। तो जो भी किसान जिसकी दस पेटियाँ पंद्रह पेटियाँ जो कहीं बड़ी मार्केट में पहुंचा नहीं पाता है, उसको हम इधर मार्केट करवाएंगे और अच्छे रेट पे दिलाएंगे। जो कमीशन एजेंट है, जिन जो पहले कंज्यूमर और प्रोड्यूसर के बीच में जो सबसे ज़्यादा लाभ ले रहा था, वो ले रहा था कमीशन एजेंट। उस चेन को हमने तोड़ना है। सबसे फ़ायदा हमारा मोटिव है कि कहीं प्रोड्यूसर और कंज्यूमर का जो पैसा जाता है वो प्रोड्यूसर को जाए, सबसे शेयर बेस्ट रहे उसमें प्रोड्यूसर का। इसलिए हम काम करें जो मंडीज का सारा कुछ बन रहा है, ये अगले साल तैयार हो जाएगा तो और हम मंडी फंक्शनल कर देंगे। Thank.
जी मैम, आपका शुभ नाम?
Zarina Akhtar, assistant soil chemist, soil testing laboratory Doda. मैं आज यहाँ फार्मर्स को सॉइल टेस्टिंग के बारे में बताना चाहती थी, बता रही थी कि सॉइल टेस्टिंग क्यों करते हैं, कैसे करते हैं और क्यों करनी चाहिए। तो उसके बारे में मैंने बताया इनको कि अगर आप मतलब फर्टिलाइज़र कुछ भी यूज़ करते हो वो बैलेंस डोजेज में करना चाहिए। और सबसे पहले इन्होंने कुछ भी लगाना हो तो सबसे पहले आइए हमारे डिपार्टमेंट में, वहाँ हमने सॉइल टेस्टिंग के लिए रखा है। जब भी आ सकते हैं, जब भी आएंगे फार्मर तो अपना सॉइल टेस्ट खुद भी करवा सकते हैं। ऐसे भी हमारी जो फील्ड फंक्शनरीज हैं वो भी लेती हैं, लेकिन अगर ये चाहेंगे वो खुद भी ला सकते हैं। और बेसिकली ये सारा जो ये फर्टिलाइज़र की वजह से हो रहा है, हम सोचते हैं कि ये क्या करते थे कि एक ही फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं। हम इनको बता रहे हैं कि बैलेंस डोजेज करिए, अगर आपने यूरिया, डीएपी और एमओपी मतलब तीनों डालने हैं, ये क्या करते हैं कि यूरिया ही डाल देते हैं, तो उससे कि इम्बैलेंस हो जाता है, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। तो हम चाहते हैं कि ये अच्छे तरीके से हमसे राब्ता करें और जो भी ज़रूरत होगी इनको, उस हम शाना बशाना इनके साथ है, फार्मर के साथ। ओके, thank you.
तो ये थे यहाँ के जो डिस्ट्रिक्ट अफसर आए थे, तो इन्होंने लोगों को अच्छी तरह से जो हर एक चीज़ के बारे में अवेयर किया। यहाँ के जो पंचायत सरपंच साहब हैं, हम उनसे बात करेंगे कि उनके डिपार्टमेंट जो भी यहाँ पे कंसर्न डिपार्टमेंट आए थे यहाँ पे इनके पंचायत में, तो क्या क्या लोगों को बताया गया, अब इनसे बातचीत करेंगे हम। जी सर, स्वागत है आपका SHIVAM CHANNEL डोडा में।
जी जी, thank you.
सर, आज आपके यहाँ पे जो पंचायत में डिपार्टमेंट्स आए हैं, तो क्या क्या लोगों को आज अवेयर किया यहाँ पे?
देखो, हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं। ये हमारे इजलास में आके हमारे लोगों को अवेयर कर रहे हैं और हर जो Agriculture, Horticulture जितनी भी स्कीमें हैं किसान के रिलेटेड, वो सारी यहाँ खुल के इन्होंने लोगों के सामने रखी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ के जो लोग हैं इन स्कीमों का भरपूर फ़ायदा उठाएंगे, क्योंकि हमारे लोगों के पास यहाँ जो ज़मीन है वो बिल्कुल खाली बंजर पड़ी हुई ज़मीन है। तो अगर हम डिपार्टमेंटली ये लोग हमारे पास आ रहे हैं तो इनकी ये जो स्कीमें बता रहे हैं हमारे लोगों को, तो हमने लोगों से भी पुरजोर गुजारिश की है कि स्कीमों का फ़ायदा उठाओ और यहाँ की जो ज़मीन है, जो खाली पड़ी हुई ज़मीन है, बंजर पड़ी हुई ज़मीन है, तो वहाँ अलग अलग किस्म के प्लांटेशन होगी, जिनके मतलब जिनका फ़ायदा किसानों को होगा और अगर वो अलग अलग किस्म के प्रोडक्ट यहाँ पे प्रोड्यूस करेंगे और उसके लिए हमारे पास ये जावेद साहब आए थे यहाँ, इन्होंने बताया कि जो बीच में जैसे थोड़े से भी 10-15 पेटियाँ भी कोई फल हो, कोई फ्रूट है तो यहाँ से अगर 10-15 पेटियाँ थोड़ी कम होती हैं, वो नहीं उठाते तो इन्होंने बताया कि वो यहाँ के लिए हमने सेटेलाइट मंडी जो है परियोत में खोली है। तो कम से कम सामान जो कम से कम आपका प्रोडक्ट है तो कम से कम भी जो भी है तो उसको भी हम अच्छे रेट पर यहाँ से लोगों को फ़ायदा दिलाएंगे। तो
सर, इसमें कुछ लोग ऐसे बता रहे हैं कि जैसे यहाँ पे पानी नहीं है तो पानी के बगैर कैसा होगा? क्या ऐसे भी इसमें कोई डिपार्टमेंट ने बताया कि पानी के बिना भी ऐसे जो पौधे हैं वो लग सकते हैं?
हाँ पानी के बिना ही तो यहाँ अभी तक तो जो भी बात हुई पानी के बिना हुई। जैसे जैतून की बात बताई हमारे Horticulture इधर राणा साहब ने जो यहाँ से आए हुए थे अपने ब्लॉक ऑफिसर, तो इन्होंने जैतून के बारे में बहुत जोर दिया यहाँ, क्योंकि जैतून की प्रोडक्शन जो है इस एरिया में काफ़ी हो सकती है। और उस मसले में हमने लोगों से गुजारिश की और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की अवेयर करने की कि वो जैतून का ज़्यादा से ज़्यादा, वो जैतून वाली स्कीम पे जो है तो ज़्यादा से ज़्यादा जोर दें और यहाँ की ज़मीन जो है उसको जो बंजर पड़ी हुई है उसका कुछ ना कुछ फ़ायदा उठाएं।
तो सर, आपके माध्यम से सरपंच होने के नाते यहाँ के ए जो panchayat B, A B panchayat पूरा इलाका है, उसके लिए क्या मैसेज रहेगा?
मैं पूरे इलाकों इलाके के लोगों के, लोगों के लिए मैं एक पुरजोर अपील करता हूँ कि अपनी जिस जिसकी भी चाहे दो कनाल है, एक कनाल है, दस कनाल जगह है, तो वो Agriculture Horticulture डिपार्टमेंट वालों से हमारे ज़रिए से वो राब्ता कायम करें और अपनी ज़मीन से कुछ ना कुछ फ़ायदा लें। तो मेरी ये गुजारिश रहेगी यहाँ की आवाम से, पूरे jodhpur की आवाम से, कि वो बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें, क्योंकि ज़मीन जो है खाली इस वक्त कुछ नहीं निकल रहा है इस ज़मीन से, तो कम से कम अपने इनकम सोर्स तो यहाँ से जनरेट कर सकें।
जी, शुक्रिया।
Thank you.
तो यहाँ पे थे ये सरपंच साहब, तो इन्होंने जो भी इनके डिपार्टमेंट आए थे उनको सबका शुक्रिया अदा किया, क्योंकि यहाँ पे जो लोगों को जो भी सारे इनके पास स्कीम्स हैं उनके बारे में बताया। तो हमारे चैनल के माध्यम से भी लोगों से ये अपील है कि जो भी यहाँ पे आज इन्होंने स्कीम्स के बारे में बताया उन स्कीम का फ़ायदा उठाएं ताकि लोग जो है अपना रोज़गार जो वो कमा सकें। आप यूँ ही देखते रहे SHIVAM CHANNEL डोडा। नमस्कार।